प्रश्न आठ का पांचवा गुणनखंड करें। तो प्रश्न है एक बटा चार x square plus y square plus एक बटा सोलह z square minus x y minus एक बटा दो बाई जेड प्लस एक बटा चार जेड एक्स। ये है प्रश्न। तो एक बटा चार x square plus y square plus एक बटा सोलह z square minus x y minus एक बटा दो बाई जेड प्लस एक बटा चार जेड एक्स। तो इसको a plus b plus c का होल स्क्वायर के सूत्र पे हल करेंगे। तो a plus b plus c का होल स्क्वायर बराबर क्या होता है, a square plus b square plus c square plus two a b plus two b c plus two c a. तो एक बटा चार एक्स स्क्वायर को ए स्क्वायर के रूप में लिख लेंगे, बाई स्क्वायर को बी स्क्वायर के रूप में लिख लेंगे, एक बटा सोलह जेड स्क्वायर को सी स्क्वायर के रूप में लिखेंगे, माइनस एक्स वाई को प्लस टू ए बी के रूप में लिखेंगे, माइनस एक बटा दो बाई जेड को प्लस दो बी सी के रूप में लिखेंगे और प्लस एक बटा चार जेड एक्स को प्लस दो सी ए के रूप में लिख लेंगे। तो एक बटा चार एक्स स्क्वायर, तो इसको हम लिख सकते हैं चार किसका वर्ग है, दो का, तो लिख लेंगे एक बटा दो एक्स का होल स्क्वायर, तो हो गया ए स्क्वायर, यानी एक बटा चार एक्स स्क्वायर को इस तरह लिख सकते हैं एक बटा दो एक्स का होल स्क्वायर, क्योंकि चार दो का वर्ग है और एक का वर्ग तो एक ही होता है, ठीक है, इस तरह लिख लेंगे। तो ए स्क्वायर, अब देखिए यहाँ पे माइनस में है एक्स वाई और माइनस में है एक बटा दो बाई जेड, तो बाई दोनों में आ रहा है, बाई जो है दोनों में आ रहा है, इसका मतलब है कि बाई को माइनस में लेना है, तभी यहाँ पे ये दोनों माइनस में है, क्योंकि जेड एक्स यहाँ पे है तो ये दो देखिए प्लस में है, तो बाई माइनस में होने के कारण ये दोनों माइनस में है, तो बाई दोनों में है, देखिए एक्स बाई है यहाँ पे, बाई जेड है यहाँ पे, ठीक है, माइनस एक बटा दो बाई जेड है, तो बाई दोनों में है और दोनों माइनस में है, यानी बाई को माइनस में लेंगे तो प्लस माइनस बाई का होल स्क्वायर इस तरह लिख सकते हैं। तो बाई स्क्वायर को माइनस बाई का होल स्क्वायर लिख सकते हैं, कोई फर्क नहीं पड़ रहा है क्योंकि माइनस बाई गुना माइनस बाई करेंगे तो बाई स्क्वायर आ जाएगा, यानी प्लस हो जाएगा, माइनस माइनस क्या होता है प्लस, तो माइनस बाई का वर्ग बाई स्क्वायर होता है, यानी बाई स्क्वायर को इस तरह लिख लेंगे, माइनस बाई का वर्ग प्लस सोलह किसका वर्ग है, चार का, तो उसको हम लिख सकते हैं एक बटा चार जेड का होल स्क्वायर। तो एक बटा सोलह जेड स्क्वायर को इस तरह से लिख सकते हैं, एक बटा चार जेड का होल स्क्वायर, तो हो गया A square plus B square plus C square. अब प्लस टू ए बी, देखिए प्लस टू ए, ए में कौन है एक बटा दो एक्स इंटू बी में कौन है माइनस बाई, बी में कौन है माइनस बाई, इस तरह लिख लेंगे। तो टू ए बी, देखिए A square plus B square plus C square plus two A B, तो बीच में बिंदु का मतलब क्या है गुना में, तो ये तीनों गुना में है, यानी टू ए बी, ए में कौन है एक बटा दो एक्स, बी में कौन है माइनस बाई, बी के जगह पे, तो इस तरह लिख लेंगे plus two A B plus two B C plus two B C, B में कौन है माइनस बाई, तो plus two B C, C में कौन है एक बटा चार जेड, एक बटा चार जेड। तो A square plus B square plus C square plus two A B plus two B C plus two C A, C में कौन है एक बटा चार जेड है, ए में कौन है एक बटा दो एक्स है, इस तरह लिख लेंगे इसको। तो ये हो गया A square plus B square plus C square plus two A B plus two B C plus two C A, इस तरह से। तो यहाँ पे क्या है माइनस एक्स बाई, देखिए इसको अगर गुना करेंगे तो माइनस एक्स बाई आ जाएगा, क्योंकि दो से दो कट जाएगा तो क्या बचेगा माइनस एक्स बाई, और यहाँ पे है माइनस दो बाई जेड, माइनस एक बटा दो बाई जेड है, तो इसको अगर गुना करेंगे तो देखिए दो दूना चार कटेगा, यानी माइनस एक बटा दो बाई जेड आएगा, और प्लस एक बटा चार जेड एक्स है, तो इसको अगर गुना करेंगे तो क्या आ जाएगा एक बटा चार जेड एक्स, क्योंकि दो से चार कट जाएगा दो बार में, तो नीचे दो है यानी दो दूना चार हो जाएगा, तो एक बटा चार जेड एक्स, ठीक है। तो इस तरह हम इसको लिख लेंगे। अब ये हो जाएगा A plus B plus C का होल स्क्वायर, यानी A square plus B square plus C square plus two A B plus two B C plus two C A बराबर क्या होता है A plus B plus C का होल स्क्वायर, यानी एक बटा दो एक्स प्लस माइनस बाई प्लस एक बटा चार जेड का होल स्क्वायर। देखिए A plus B plus C का होल स्क्वायर, यानी ए के जगह पे एक बटा दो एक्स है, बी के जगह पे माइनस बाई है और सी के जगह पे एक बटा चार जेड है। तो A plus B plus C का होल स्क्वायर इस तरह लिख लेंगे। तो इसको अब हम लिख सकते हैं एक बटा दो एक्स प्लस माइनस क्या होता है माइनस, तो माइनस बाई प्लस एक बटा चार जेड का होल स्क्वायर इस तरह हम लिख सकते हैं, क्योंकि प्लस माइनस कोष्टक हटाएंगे तो माइनस हो जाएगा। तो एक बटा दो एक्स माइनस बाई प्लस एक बटा चार जेड का होल स्क्वायर। अब यहाँ वर्ग है तो इसको हम लिख सकते हैं एक बटा दो, एक बटा दो एक्स माइनस बाई प्लस एक बटा चार जेड गुना एक बटा दो एक्स माइनस बाई प्लस एक बटा चार जेड। तो वर्ग है तो इसको दो बार गुना करके लिख देंगे, एक बटा दो एक्स माइनस बाई प्लस एक बटा चार जेड गुना एक बटा दो एक्स माइनस बाई प्लस एक बटा चार जेड। तो ये हो गया इसका गुणनखंड। तो इस तरह से इसको हल करेंगे।